हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो का टॉपिक होगा 30 बाई 30 house plan और ये आपका मैक्सिमम Vastu के हिसाब से होने वाला है। चलिए प्लॉट का एक बार डिटेल देख लेते हैं। प्लॉट हमारा जो है नॉर्थ फेसिंग है और Vastu के हिसाब से सही डायरेक्शन है और इसको हमने बनाया है two B H K with car parking के हिसाब से। इसका जो एरिया बनता है वो 900 स्क्वायर फीट है, लेकिन अभी जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो Vastu के कुछ बेसिक्स पॉइंट्स बताने वाला हूँ, इसलिए आप इसको ध्यान से देखें, जो कि हर प्लॉट के लिए कॉमन है। वो चाहे प्लॉट किसी भी साइज़ का हो, पॉइंट्स आपके सेम रहेंगे। ये हमारा जो कॉर्नर है वो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर है। यहाँ पे आप यहाँ से लेके आप यहाँ तक वेस्ट सेंटर तक आप सेप्टिक टैंक दे सकते हैं। ठीक है, आपका अगर बाहर स्पेस है तो आप बाहर भी दे सकते हैं और नहीं है तो आप अंदर दे दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा जो पोजीशन इसका बनता है साउथ सेंटर में बनता है, यहाँ पे आप सेप्टिक टैंक दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे अंडरग्राउंड वाटर टैंक की। इसके लिए हमने दो पोजीशन मार्क की है, दोनों में से कोई भी आप एक कर सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। और इसमें हमने बोरवेल की पोजीशन बाहर रखी हुई है, आप चाहें तो अंदर इधर कहीं भी रख सकते हैं। ठीक है, अभी हमने फ़िलहाल बाहर रखा हुआ है, प्लॉट से बाहर। और इसमें चारों साइड से जो हमारी वॉल्स होगी वो 9 इंच की होगी। अब हम बात करते हैं ओवरहेड वाटर टैंक की। तो वो आप पहला जो कॉर्नर है, आप मान के चलिए साउथ वेस्ट कॉर्नर है, यहाँ पे आप रख सकते हैं। उसके बाद आपका ये वाला पूरा एरिया है, यहाँ से यहाँ तक आप रख सकते हैं कहीं भी, और साउथ तक रख सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम बात करेंगे 3D plan की। दोस्तों अब हम बात करेंगे 3D plan की। इससे आपको काफ़ी सारे इंटीरियर के आइडियाज़ मिल जाते हैं, कलर स्कीम मिल जाती है, प्लस फ्लोर कहाँ पे क्या रख सकते हैं उसका आइडिया मिल जाता है, प्लस और भी बहुत सारी डिटेल है जो आपको मिल जाती है इसमें। चलिए सबसे पहले हम लेबलिंग की बात कर लेते हैं। तो लेवल्स क्या होता है? लेवल्स से ये होता है कि जैसे कि आप मान लीजिए ये रोड है, तो रोड से ऐसा तो है नहीं कि आप रोड के लेवल में ही आप घर बना देंगे। आप पाँच या दस साल फ्यूचर सोच के ये बनाते हैं कि रोड पाँच साल में कितना भर जाएगा, कितना ऊपर आ जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट के जो हर साल जो है प्लान चेंजेस होते रहते हैं और रोड बनते रहते हैं, तो उस हिसाब से आप सोच के घर को कब रोड से तीन चार फुट ऊपर बनाते हैं, तो उसी चीज़ को लेवलिंग कहते हैं। उसको दो तीन स्टेज में डिवाइड करते हैं। जैसे कि फर्स्ट हमारा रोड लेवल जीरो जीरो मान के चलिए, वहाँ से हम एंट्री करते हैं अपने आगे वाले पार्ट में जो हमारा बरांडा होता है वहाँ पे, तो उसका लेवल रोड से अपने मान लीजिए डेढ़ फुट हमने रख लिया।
ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे कि हमारा कार पार्किंग अगर है तो वो भी डेढ़ फुट यहाँ तक हम आ गए, डेढ़ फुट, उसके बाद हम फिर एक फुट और हमारा पार्किंग लेवल उससे ऊपर है। ठीक है, उसके बाद हम जो कार पार्किंग एरिया में जाते हैं तो उससे क्या होता है कि कार पार्किंग तक ही हम नहीं रुकते, हम पार्किंग से ग्राउंड पे जाने के लिए भी हमने यहाँ पे डेढ़ फुट की हाइट ले रखी है। जैसे कि आप यहाँ पे तीन स्टेप देख सकते हैं, एक एक स्टेप जो है छः छः इंच के हैं। तो यही होता है लेवल बेसिकली, क्योंकि लेवल इसका मतलब ये नहीं कि अगर आपको चार फुट रोड से चार फुट ऊपर घर बनाना है तो उसको लेवल डिवाइड करना होता है, जिससे कि हमको कोई प्रॉब्लम ना हो इन फ्यूचर। जैसे कि हमारे पास टू व्हीलर है उसको चढ़ाने में प्रॉब्लम ना हो, हमारे पास फोर व्हीलर है उसको भी अंदर ले जाने में प्रॉब्लम ना हो। कई लोगों को मैंने देखा है कि घर बनाते हैं छोटे प्लॉटों में बेसिकली वैसा होता है कि रोड से जो है वो फ्यूचर देख लेते हैं, तीन या चार फुट ऊपर करके घर बना देते हैं, तो वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम वाली बात हो जाती है। चलिए अब हम बात करते हैं अपने प्लान प्लान की। तो ये हमारा मेन गेट है। मेन गेट आपका ये कार पार्किंग के लिए है और ये हमारा पर्सनल यूज़ के लिए है। ये हमारी कार पार्किंग स्पेस आ जाती है, यहाँ पे कोई भी बड़ी कार आप लगा सकते हैं। ये हमारा मेन गेट है। यहाँ से हम एंट्री करते हैं आपके लॉबी एरिया में। लॉबी में हमने यहाँ पे डाइनिंग प्लेस किया हुआ है सिक्स सीटर। आप फ्लोरिंग भी देख सकते हैं कि फ्लोरिंग का डिज़ाइन हमने कुछ इस तरीके से डिवाइड कर रखा है। ठीक है, एक पट्टी डाल रखी है, उसके बाद हमने दूसरा पत्थर यूज़ कर रखा है। इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। ये एक बेसिक तरीके का डिज़ाइन है, कोई ज़्यादा हैवी नहीं है। ठीक है, अब हम बात करेंगे ड्राइंग रूम की। तो ड्राइंग रूम में आप सोफ़ा देख लीजिए, हमने एल शेप सोफ़ा यहाँ पे अरेंज किया हुआ है और सामने आपका यहाँ पे मंदिर है और इधर आपका एलसीडी यूनिट है। अब वॉल की बात करें तो वॉल पे हमारा यहाँ पे हमने ब्रिक टाइल यूज़ किया हुआ है, जो रफ ब्रिक टाइल्स होती हैं वो यूज़ किया हुआ है। प्लस यहाँ पे हमने पेंट यूज़ किया हुआ है। आप चाहे तो यहाँ पे वॉलपेपर भी यूज़ कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे हमने कोने में एक चेस्ट ऑफ ड्रॉर्स रखा हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। ये सेल्फ भी हो सकता है और ड्रॉर्स भी हो सकते हैं। अब किचन का एक बार देख लीजिए, किचन में काउंटर किस तरीके से, ये आपका एल शेप में काउंटर है। ज़्यादा से ज़्यादा ये काउंटर को आप इस साइड ला सकते हैं, ये जो अभी लेफ्ट है इसको राइट कर सकते हैं। इसमें आपका ग्रेनाइट टॉप है, प्लस वॉल पे हमने टाइलिंग यूज़ की हुई है। अब हम बात करेंगे बेडरूम टू की। तो बेडरूम टू आप देख लीजिए, यहाँ पे हमने इसकी फ्लोरिंग थोड़ी सी अलग कर रखी है। यहाँ पे फ्लोरिंग जो है आपका वुडन फ्लोरिंग है। वुडन फ्लोरिंग में आजकल टाइल्स भी आती हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपका अलमारी हो गया। वॉल पे हमने ब्लू पेंट और यहाँ पे आपका पैरेट ग्रीन, लाइट ग्रीन भी बोल सकते हैं आप इसे, वो हमने यूज़ किया हुआ है। प्लस ये आपका कॉमन टॉयलेट है। नीचे हमने जो फ्लोरिंग है वो मोज़ेक टाइल यूज़ किया हुआ है। आप चाहे तो यहाँ पे दूसरा भी कर सकते हैं। ये आप पोजीशन देख लीजिए डब्ल्यूसी की यहाँ पे है और यहाँ पे आपका वॉश बेसिन है। ये आपका कॉमन बाथरूम है।
अब हम ये बाथरूम की बात करेंगे। ये जो है अटैच बाथरूम है मास्टर बेडरूम से। मास्टर बेडरूम का एक बार व्यू देख लीजिए आप किस तरीके से है। यहाँ पे भी हमने फ्लोरिंग में वुडन ले रखा है और इस वॉल पे ऑरेंज पेंट किया हुआ है। आप अपने हिसाब से कोई भी टाइल कलर या फिर जो भी मटेरियल है आप चूज़ कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलता है इंटीरियर करने में अपने घर का। और ये हमारी मेन जो है सीढ़ी की बात अब करते हैं। सीढ़ी हमारी यहाँ से लॉबी से चढ़ती है, यहाँ से अप करते हैं हम। और किस तरीके से हमारी सीढ़ी जा रही है First फ्लोर पे एक बार देख लीजिए उसे। यहाँ पे आके ख़त्म हो जाता है उन्नीस स्टेप। यहाँ पे आपकी सेम टू सेम लॉबी आ जाती है। ठीक है, ये आपका पूरा एक प्लान हो जाता है थ्री में। उम्मीद करता हूँ ये आप लोगों को अच्छा लगा। अब हम इसके थ्री पिक्चर्स आपको दिखा देते हैं, प्लस एलिवेशन भी आपको दिखाएँगे। ये हमारा इस प्लान का थ्री एलिवेशन है। एक बार इसका ओवरलुक देख लीजिए किस तरीके से है। ये फाइल थोड़ी सी हैवी हुई है, इसलिए मूवमेंट में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए आप एक बार ध्यान से देख लीजिए इसको। बाकी इसकी मैं पिक्चर्स आपको दिखाऊंगा अभी।
अब हम बात करेंगे 2D plan की, जिसमें आपको सारे साइजेस, कॉलम Placement और इसकी टेंटेटिवली एक Costing हम आपको बता देते हैं। तो चलिए एंट्री से शुरू करते हैं। एंट्री हमें यहाँ पे 9 फुट की मिल जाती है, दूसरी एंट्री हमें साढ़े तीन फुट की मिलती है। यहाँ पे हमारा कार पार्किंग स्पेस है जिसका साइज़ है 9 फुट 6 इंच बाय 16 फुट का है। 16 फुट आपका पूरा लेंथ है, आपने थ्री में देखा होगा किस तरीके से अरेंज करना है। यहाँ से आप चढ़ के लॉबी एरिया में आते हैं। लॉबी एरिया का साइज़ 9 बाय ग्यारह का है। यहाँ पे हमने 4 सीटर टेबल दिखा रखा है, ठीक है। थ्री में हमने 6 सीटर दिखाया हुआ है। यहाँ से आप अप करते हैं, ये भी आप लोगों ने देख लिया कि किस तरीके से स्टेयर्स जा रही है। तो यहाँ पे मैं स्टेप्स की जो काउंटिंग है वो बता देता हूँ कि इसमें आपके 19 स्टेप होंगे। 19 स्टेप पे आप जाके First फ्लोर पे पहुँच जाएंगे। इसमें सीढ़ी की जो विड्थ होगी वो 3 फुट होगी और ट्रेड का साइज़ जो होगा वो 10 इंच का होगा। चलिए अब हम बात करेंगे ड्राइंग रूम के साइज़ का। यहाँ पे 14 फुट बाय 8 फुट 6 इंच का ड्राइंग रूम का साइज़ है। इसमें थोड़ी सी फर्नीचर अलग है। यहाँ पे आपका मंदिर है, यहाँ पे आपका कंसोल है और यहाँ पे आपका एल सोफा सिटिंग है और यहाँ पे आपका एलसीडी है। तो ये सारी चीज़ें आपको चेंजेस इसमें देखने को मिल रही हैं। किचन का साइज़ आप देख लीजिए 9 फुट 7 इंच बाय 7 फुट 3 इंच का है। यहाँ पे आपका कुकटॉप है, यहाँ पे आपका सिंक है और यहाँ पे आपका फ्रिज है। इसमें जो भी चेंजेस है आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब हम बात करेंगे बेडरूम 2 की। तो बेडरूम 2 का जो साइज़ है वो 9 फुट 7 इंच बाय 12 फुट का है। इसमें आपको बेड, एलसीडी, अलमारी, ठीक है। ये आपका कॉमन टॉयलेट है। कॉमन टॉयलेट में जो सारी पोजीशन है वो आप देख लीजिए, साइजेस आप देख लीजिए। कॉमन टॉयलेट के चार बाई आठ का ये टॉयलेट है, प्लस एक और बाथरूम है, इसका भी साइज़ जो है सेम है और ये मास्टर बेडरूम से अटैच है। और यहाँ पे मास्टर बेडरूम की जो साइज़ की बात करें तो इसका भी साइज़ जो है सेम है, 9 फुट 7 इंच बाई 12 फुट का ये। अब हम बात करेंगे कॉलम की। कॉलम की Placement हमने कुछ इस तरीके से की हुई है, एक बार देख लीजिए। इसमें आपके साइज़ की अगर बात करूं तो 9 बाई पंद्रह के कॉलम हमने यूज़ किए हैं। इसमें आप 12 और 16 दोनों तरीके के सरिये यूज़ कर सकते हैं। प्लस इसकी अगर Costing की बात करूं तो एक फ्लोर आपको बनाने में इसका जो खर्च आने वाला है 12 से 15 लाख रुपए। इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, काफ़ी हेल्प मिला होगा इससे। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।